जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel new job ज्ञान पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indian Army Bharti 2022 के बारे में, जहां पर Indian Army के डिपार्टमेंट से 2022 के लिए अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीर के लगभग चालीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर सीधी भर्तियां होने जा रही हैं, जिनके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। साथ में ऑनलाइन आवेदन तिथि भी जारी हो चुकी है, जिसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं कि यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपको सिलेक्शन पाने के लिए क्या एज लिमिट रहेगी, क्या योग्यता रहेगी, साथ में यहाँ पर आपका इस भर्ती के लिए सिलेक्शन कैसे होने वाला है, आपको आवेदन कैसे करना है, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। दोस्तों अगर आप लोग भी केवल और केवल दसवीं बारहवीं पास हैं और आपका भी सपना है Indian Army को ज्वाइन करने का, आप भी Indian Army के तहत देश की सेवा करना चाहते हैं, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज की इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज की इस वीडियो में सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन को लेकर पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। साथ में कितनी क्या एज लिमिट रहेगी, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। सो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा। साथ ही साथ अगर आप लोग Indian Army की वैकेंसी से संबंधित पल पल की अपडेट पाना चाहते हैं, सिलेक्शन पाना चाहते हैं, आपका भी सपना है Indian Army को ज्वाइन करने का, तो आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर Indian Army की वैकेंसी से संबंधित पल पल की अपडेट आपको मिलती रहेगी। चलिए चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर कंप्लीट डिटेल देखने के लिए। दोस्तों यहाँ पर हमने Indian Army अग्निवीर रैली का नोटिफिकेशन यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि Indian Army की तरफ से ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। साथ में यहाँ पर अगर आप लोग आवेदन करना चाहेंगे तो आप लोग जुलाई 2022 से फॉर्म भर पाएंगे। साथ में यहाँ पर बात करेंगे इस भर्ती के लिए अग्निवीर पोस्ट के बारे में, तो यहाँ पर Agniveer general duty, Agniveer technical, साथ में अग्निवीर टेक्निकल एविएशन, साथ में एग्जामिनर, अग्निवीर क्लर्क, साथ में स्टोर कीपर एवं और भी विभिन्न सारे पदों पर सीधी भर्तियां होने जा रही हैं, जिनके लिए अगर आप लोग केवल और केवल आठवीं या फिर दसवीं या फिर बारहवीं पास होंगे तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके पे स्केल के बारे में, तो यहाँ पर आपको सैलरी मिलने वाली है फर्स्ट ईयर में तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। वहीं आपको सेकंड ईयर में आपको सैलरी मिलने वाली है लगभग तैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ की। वहीं आपको थर्ड ईयर में सैलरी मिलने वाली है लगभग छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ की। वहीं आपको फोर्थ ईयर में सैलरी मिलने वाली है लगभग चालीस हज़ार रुपये पर मंथ की। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर जब आप लोग सेवानिधि प्राप्त करेंगे तो यहाँ पर आपको कितना बोनस मिलने वाला है, तो यहाँ पर आपको लगभग दस लाख का बोनस मिलने वाला है। साथ में दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे इस भर्ती के लिए आपके यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पर अगर आप लोग केवल और केवल आठवीं, दसवीं या फिर बारहवीं पास होंगे तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे इस भर्ती के लिए आपके एज लिमिट एवं एजुकेशन के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए ऑल आर्म्स के लिए यहाँ पर दसवीं पास अगर हैं तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। वहीं एज की बात करें तो यहाँ पर अगर आपकी उम्र सीमा सत्रह दशमलव पाँच वर्ष से लेकर तेईस वर्ष के बीच है तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर परसेंटेज के बारे में, तो यहाँ पर अगर आपका परसेंट तैंतीस परसेंट भी है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। बात करेंगे अग्निवीर टेक्निकल एविएशन एवं एग्जामिनर के लिए, तो यहाँ पर अगर आप लोग टेन प्लस टू पास हैं तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसके लिए भी उम्र सीमा साढ़े सत्रह वर्ष से लेकर तेईस वर्ष के बीच रखी गई है। बात करेंगे यहाँ पर अग्निवीर स्टोर कीपर के लिए, तो यहाँ पर अगर आप लोग टेन प्लस टू पास हैं तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसके लिए भी आपकी उम्र सीमा साढ़े सत्रह से लेकर तेईस वर्ष के बीच मांगी गई है। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके फिजिकल टेस्ट डिटेल के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको 1600 मीटर की दौड़ करनी है, जिसमें अगर आप लोग पाँच मिनट तीस सेकंड में दौड़ पूरी करते हैं तो आप लोग ग्रुप वन की कैटेगरी में आएंगे। और अगर आप लोग पाँच मिनट इकतीस सेकंड से लेकर पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के अंदर 1600 मीटर की दौड़ पूरी करते हैं तो आप लोग ग्रुप टू की कैटेगरी में आने वाले हैं। अगर आप लोग ग्रुप वन की कैटेगरी में आएंगे तो आपको साठ नंबर दौड़ के मिलने वाले हैं। वहीं अगर आप लोग ग्रुप टू की कैटेगरी में आएंगे तो आपको दौड़ के लगभग अड़तालीस नंबर में मिलने वाले हैं। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके फिजिकल मेजरमेंट के बारे में, तो यहाँ पर रैली साइट में आपका फिजिकल मेजरमेंट किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। चलिए जानते हैं इस भर्ती के बारे में कंप्लीट डिटेल। आज की इस वीडियो में बात कर रहे हैं भारतीय सेना भर्ती 2022 के बारे में, जहां पर भारतीय सेना यानी कि Indian Army के डिपार्टमेंट से अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीर के लगभग पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर सीधी भर्तियां होने जा रही हैं, जिनके लिए आप लोग जुलाई मंथ से ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए who can apply, तो यहाँ पर इस भर्ती के लिए आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में रहते होंगे आवेदन कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर आवेदन शुल्क के बारे में, तो यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। जी हाँ, बिल्कुल निःशुल्क इस भर्ती के लिए आवेदन होने वाले हैं। साथ में बात करेंगे इस भर्ती के लिए आपकी आयु सीमा के बारे में, तो यहाँ पर आपकी न्यूनतम आयु सीमा सत्रह दशमलव पाँच वर्ष यानी कि साढ़े सत्रह वर्ष, साथ में आपकी अधिकतम आयु सीमा तेईस वर्ष मांगी गई है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी उम्र सीमा साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष के बीच होगी तो आप लोग इस भर्ती के लिए पात्र होंगे, आवेदन कर पाएंगे। वहीं आयु में छूट की बात करें तो सरकार के नियमों के अनुसार यहाँ पर एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष की तथा ओबीसी के लिए तीन वर्ष की आपको छूट भी मिलने वाली है। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके चयन प्रक्रिया के बारे में, तो यहाँ पर आपका चयन योग्यता, शारीरिक दक्षता परीक्षण और शारीरिक मापन परीक्षण, साथ में लिखित परीक्षा, व्यापार परीक्षण, साथ में दस्तावेज सत्यापन, चिकित्सा परीक्षा के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए अगर आप लोग आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो यहाँ पर अगर आप लोग केवल और केवल आठवीं, दसवीं या फिर बारहवीं पास होंगे तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर बात करेंगे इस भर्ती के लिए अगर आप लोग आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपके कौन कौन से दस्तावेज अनिवार्य रहेंगे, तो यहाँ पर आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID, साथ में एजुकेशन सर्टिफिकेट, साथ में पासपोर्ट साइज का फोटो सिग्नेचर, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, साथ में कास्ट सर्टिफिकेट, सारे डॉक्यूमेंट अनिवार्य रहेंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए वेतन संरचना के बारे में, तो यहाँ पर आपको फर्स्ट ईयर में सैलरी मिलने वाली है, यानी कि पहले वर्ष में आपको सैलरी मिलने वाली है लगभग तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। वहीं आपको दूसरे वर्ष में सैलरी मिलने वाली है तैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ की। वहीं आपको तीसरे वर्ष में सैलरी मिलने वाली है छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ की। वहीं आपको चौथे वर्ष में सैलरी मिलने वाली है चालीस हज़ार रुपये पर मंथ की। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए जब आप लोग रिटायर लेंगे, जहाँ पर आप के चौथे वर्ष में यहाँ पर आपको सेवानिधि कितनी मिलने वाली है, तो यहाँ पर लगभग आपको सेवानिधि मिलने वाली है ग्यारह दशमलव इकहत्तर लाख रुपए। साथ में बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, तो यहाँ पर आप जो भारत के किसी भी राज्य में रहते होंगे आवेदन कर पाएंगे। साथ में इस भर्ती के लिए मेल एवं फीमेल यानी कि महिला एवं पुरुष दोनों आवेदन कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस भर्ती के लिए इम्पोर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पर स्टार्टिंग डेट है अप्लाई करने की एक जुलाई दो हज़ार बाईस। जैसे इस भर्ती के लिए आवेदन शुरू होंगे मैं इसका ऑनलाइन आवेदन करने का वीडियो बना दूंगा। सो अगर आप लोग ऑनलाइन आवेदन करने का वीडियो चाहते हैं तो आप लोग केवल और केवल चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।